Hello friends, the Sarita's kitchen में आपका स्वागत है। अगर दिन की शुरुआत हेल्दी नाश्ते से हो तो दिन भर शरीर में एनर्जी बनी रहती है। इस मामले में oats से बेहतर और कुछ हो ही नहीं सकता। यह न सिर्फ खाने में स्वादिष्ट है, बल्कि इसमें कई तरह के पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। तो आज मैं लाई हूँ ये हेल्दी oats की रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करें। पर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक पैन, उसमें डाला है एक Litre दूध। ये फुल क्रीम दूध है और ये एक बार बॉयल हो रखा है दूध। अगर आपके पास बॉयल दूध नहीं है, कच्चा दूध है, तो उसे एक बार आप बॉयल कर लें। अब मैं इसमें डालूँगी आधा Cup पानी। पानी हम इसलिए डालेंगे क्योंकि oats को पकने में टाइम लगता है तो दूध बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगता है, इसलिए हम इसमें आधा Cup पानी डालेंगे। अब इसे हम बॉयल होने देंगे, यानी तेज़ गर्म हो जाए तभी हम इसमें oats डालेंगे। oats में फाइबर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। oats में मौजूद फाइबर कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है, जिससे वेट लॉस में मदद मिलती है और इससे शुगर के पेशेंट को भी बहुत फ़ायदा मिलता है। oats के यूज़ से हाई ब्लड प्रेशर को कम करने में भी मदद मिलती है। oats में फाइबर बहुत ज़्यादा होने की वजह से ये कब्ज़ को भी दूर करता है और इससे शरीर की इम्यूनिटी भी बहुत बढ़ जाती है। तो यहाँ पे देखिए दूध बॉयल होने लगा है। अब हम आँच को कम कर देंगे और इससे पहले थोड़ा सा चला लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक Cup प्लेन oats. ये प्लेन oats हैं, इसमें कोई मसाला नहीं है। तो अब इसे हम चला देंगे थोड़ा सा और इसे पकने के लिए रख देंगे जब तक ये अच्छे से पक नहीं जाते हैं, यानी कि गल नहीं जाते हैं। ज़्यादा देर नहीं लगती है, पाँच से सात मिनट में ही ये बन जाते हैं। आँच को इस समय हम धीमा कर देंगे और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। तो यहाँ देखिए पाँच से सात मिनट हो गए हैं और ये गाढ़ा भी हो गया है और oats भी अच्छे से पक गए हैं। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी किशमिश। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। इसमें मैंने चीनी बिल्कुल भी नहीं डाली है। अगर आप मीठा पसंद करते हैं तो आप अपनी इच्छा से इसमें चीनी डाल सकते हैं, पर मैं तो कहूँगी कि बिना चीनी के ही खाइए, तभी ये वेट लॉस में फ़ायदा करेगा। तो तैयार है देखिए गर्मा गर्म oats. इसे आप नाश्ते में खाएं, डिनर में खाएं, किसी भी समय खाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है।
और बच्चों के लिए तो ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी डिश है। अब मैं इसमें ऊपर से कटी हुई बादाम डाल रही हूँ। आप इसे बिना ड्राई फ्रूट के भी बना सकते हैं। ये बिना ड्राई फ्रूट के भी बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो आप भी इसे अपने घर में ज़रूर बनाएं और अपने अनुभव the Sarita's Kitchen के साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, कमेंट और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching and take care.